जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज की इस वीडियो में हम इस समय जो RRB NTPC का एग्जाम हो रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वैश्विक स्तर पर जो भी हमारे प्रमुख सम्मेलन हुए हैं या फिर हमारे देश में जो भी कानून लागू किए गए हैं उन सभी से जुड़े हुए प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो एनटीपीसी परीक्षा की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस टॉपिक से अभी तक लगभग 35 प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो इसीलिए हम उन सारे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि एनटीपीसी परीक्षा में पूछे गए हैं। उसके साथ साथ मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जिनसे आपके एनटीपीसी में प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको अनअकैडमी के द्वारा जो यहाँ पर भारत का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट आयोजित किया जा रहा है बैंक एग्जाम के लिए, उसके बारे में बताना चाहूँगा। तो अगर हम लोग इस टेस्ट की बात करते हैं तो 21 फरवरी के दिन इसका आयोजन किया जाएगा दिन में 10 बजे। और अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करके आपको सिंपली यूज करना है कोड KV10 और इससे आप उसमें एनरोल कर सकते हैं। तो 21 फरवरी के दिन आपको ये टेस्ट देना है दिन में 10 बजे। और अगर आपकी इस टेस्ट में रैंक आ जाती है 1 तो एक सालों के लिए बैंक Plus Subscription आपको मुफ्त में मिलेगा। अगर आपकी रैंक 2 आती है तो 6 महीने के लिए बैंक Plus Subscription आपको मुफ्त मिलेगा। अगर आपकी रैंक 3 आती है तो 3 महीने के लिए बैंक Plus Subscription आपको मुफ्त में दिया जाएगा। अगर आपकी रैंक 4 से लेकर के 200 के बीच में आती है तो आपको 1000 रुपये का अमेजन वाउचर भी दिया जाएगा। और ध्यान रखिएगा कि यह जो टेस्ट है वह बिल्कुल निःशुल्क है, यानी कि किसी भी प्रकार के फीस को पे करने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम लोग इस टेस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सारे नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप टेस्ट देने के बाद में आप अपनी ऑल इंडिया रैंकिंग को देख सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण फीचर जो है इसका कि आप टेस्ट देने के बाद में यहाँ पर जो भी प्रश्न होंगे उन सभी प्रश्नों के वीडियो सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से प्रश्न के ऊपर आपको वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, तो उसके माध्यम से आप जान पाएंगे कि किस प्रकार से इस प्रश्न को अटेम्प्ट किया जाना था। तो नीचे आपको इसका लिंक मिल जाएगा, उसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है। और अगर आपसे वहां पर कोड पूछा जाता है तो आप कोड इंटर करेंगे KV10। और अगर आप किसी भी प्रकार के बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करके आप किसी भी कोर्स को यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। और आप अगर यहाँ पर कोड यूज करेंगे KV10 तो इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी कोर्स आपको अनअकैडमी पर मिल जाएगा। और यहाँ पर भी आप अगर कोड यूज करेंगे KV10 तो इसमें भी आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो सारे लिंक आपको नीचे दिए गए हैं। अगर आप कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो सिंपली वह कोर्स परचेज कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि फरवरी के बाद में जो यहाँ पर डिस्काउंट है वह 10% की बजाय 5% हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो सिंपली आप अभी परचेज कर सकते हैं।
तो चलिए अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर। तो पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि जो हमारा पहला पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है, यानी कि United Nation Conference on Environment and Development है, ये कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो इसकी अगर हम लोग बात करें तो ब्राजील का एक शहर है जिसका नाम है रियो डी जेनेरो। क्या नाम है? Rio de Janeiro. वहां पर इसका आयोजन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। कब? उन्नीस सौ बानवे में इसका आयोजन हुआ था। अब एनटीपीसी परीक्षा में एक बार यह भी पूछा जा चुका है कि जो हमारा पहला पृथ्वी सम्मेलन था उसका आयोजन कहाँ पर हुआ था। तो याद रखेंगे, चाहे आपसे Earth Summit के बारे में पूछा जाए या आपसे पहले पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के बारे में पूछा जाए, दोनों का मतलब एक ही है। और इसका आयोजन किया गया था रियो डी जेनेरो में। कब हुआ था? तो तीन से लेकर के चौदह जून उन्नीस सौ बानवे में इसका आयोजन किया गया था। अब बात करते हैं दूसरे सम्मेलन की। तो याद रखेंगे जो हमारा दूसरा सम्मेलन था वह दक्षिण अफ्रीका की राजधानी जोहानसबर्ग में हुआ था। कहाँ पर? जोहानसबर्ग में इसका आयोजन किया गया था। इसे हम लोग रियो प्लस टेन के नाम से भी जानते हैं। अब ये नाम इसका क्यों पड़ा? क्योंकि जो हमारा पहला सम्मेलन था वह आपका हुआ था रियो में। कहाँ पर हुआ था? रियो में हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। दूसरे वाले की बात करें तो ये आपका हुआ था दो हज़ार दस दो में, यानी कि ठीक दस सालों के बाद में इसका आयोजन किया गया था। तो सिंपली इसे हम लोग रियो प्लस टेन भी कहते हैं। तो परीक्षा में अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि रियो प्लस टेन का आयोजन कहाँ पर हुआ था, तो आपको याद रखना है कि दक्षिण अफ्रीका का शहर है जोहानसबर्ग, वहां पर इसका आयोजन किया गया था। और फिर परीक्षा में पूछा जा चुका है कि जो हमारा आखिरी पृथ्वी सम्मेलन है, यानी कि आखिरी Earth Summit है, उसका आयोजन कहाँ पर किया गया था। तो याद रखेंगे जो तीसरा वाला है इसका भी आयोजन हुआ था रियो डी जेनेरो में। कहाँ पर? ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में इसका आयोजन किया गया था। तो कुल मिलाकर के अभी तक हमारे तीन पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हो चुके हैं। कितने? तीन आयोजित हो चुके हैं। पहला हुआ था रियो डी जेनेरो में उन्नीस सौ बानवे में, दूसरा आपका हुआ था जोहानसबर्ग में दो हज़ार दो में, और तीसरा हमारा हुआ था रियो डी जेनेरो में दो हज़ार बारह में। और इसे हम लोग रियो प्लस ट्वेंटी के नाम से जानते हैं, क्योंकि पहले सम्मेलन के ठीक बीस सालों के बाद में इसका आयोजन किया गया था। तो इन सभी के बारे में आपको याद रखना है। और ये प्रश्न लगभग पाँच से छः बार रिपीट हो चुके हैं एनटीपीसी की परीक्षा में, तो इन्हें के पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा है। अगला प्रश्न पूछा गया कि अगस्त दो हज़ार उन्नीस में जो हमारी पैंतालीसवां जी सेवन देशों का सम्मेलन है, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो ये जो सम्मेलन है वह फ्रांस के बियारिट्ज में आयोजित किया गया था। कहाँ पर? फ्रांस के बियारिट्ज में इसका आयोजन हुआ था। और अगर आपको याद हो तो ये उस समय हमने करंट अफेयर में भी डिस्कस किया था। नरेंद्र मोदी साहब इसमें शिरकत किए थे। कौन? हमारे देश के जो पीएम हैं नरेंद्र मोदी जी, वे इसमें शामिल हुए थे। अब आपको क्या याद रखना है, आपको ये याद रखना है कि जो छियालीसवां G-20 जी सेवन देशों का सम्मेलन था, इसका आयोजन यूएसए के कैंप डेविड में किया जाना था पिछले साल, लेकिन इसका आयोजन नहीं हो पाया था, यानी कि ये कर दिया गया था रद्द। अब अगर आपसे पूछा जाए कि सैंतालीसवां कहाँ पर होगा, तो ये होगा यूके में। कहाँ पर? यूके में 2021 में इसका आयोजन किया जाएगा। और आपको याद रखना है कि जेयर बोल्सोनारो जो कि यूके के पीएम हैं, उनके द्वारा हमारे पीएम नरेंद्र मोदी साहब को यहाँ पर इनवाइट एक बार फिर से किया जा चुका है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2019 में जो G-20 देशों का 14वां सम्मेलन है, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। G-20 से 3 से 4 बार प्रश्न आपके एनटीपीसी में पूछे जा चुके हैं, तो ध्यानपूर्वक आपको इसे याद रखना है। अब 2019 की अगर हम बात करें तो ये हमारा 14वां सम्मेलन था। कौन था? 14वें नंबर का ये सम्मेलन था। आयोजित कहाँ पर हुआ था? तो जापान के शहर ओसाका में इसका आयोजन हुआ था। कहाँ पर? जापान के शहर ओसाका में इसका आयोजन किया गया था। फिर अगर हम लोग बात करते हैं 15वें की, तो आप सभी को पता होगा कि पिछले साल इसका आयोजन सऊदी अरब की राजधानी रियाद में किया जाना था। कहाँ पर? सऊदी अरब की जो राजधानी है रियाद, वहाँ पर इसका आयोजन किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण पहली बार वर्चुअली इसका आयोजन किया गया था। यानी कि जो हमारे नेता हैं वे डायरेक्टली यहाँ पर नहीं पहुंचे थे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उन्होंने इसे अटेम्प्ट किया था। फिर हम बात करते हैं 16वें की, तो याद रखिएगा जो 16वां सम्मेलन है वह इटली की राजधानी रोम में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर? इटली की राजधानी रोम में होगा 2021 में। 2022 वाला कहाँ पर होगा? तो 2022 में जो हमारा 17वां सम्मेलन है वह आपके इंडोनेशिया में होगा। उसके बाद में 2023 में जो हमारा 18वां सम्मेलन है वह आपके भारत में आयोजित किया जाएगा। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब यहाँ से आपसे एक प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि 2021 में जो हमारे G-20 सदस्य देश हैं उनका अध्यक्ष देश कौन है? तो जहां पर ये सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं वही देश उसका अध्यक्ष देश भी होता है। तो आपको याद रखना है कि 2021 में इटली इसका अध्यक्ष देश है, 2022 में इंडोनेशिया है, 2023 में भारत है, और जो हमारा 19वां G-20 सम्मेलन है ये आयोजित किया जाएगा ब्राजील में। कहाँ पर होगा? ब्राजील में, यानी कि 2024 में ब्राजील इसका अध्यक्ष देश होगा। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि एजेंडा 21 किससे संबंधित है? तो ये आपको याद रखना है कि जो हमारा एजेंडा 21 है वह आपके पृथ्वी सम्मेलन 1992 से संबंधित है। यानी कि जो हमारा रियो डे जेनेरो में आयोजित हुआ था पृथ्वी सम्मेलन 1992 में, उसी से संबंधित एजेंडा 21।
तो ये मैंने आपको ऊपर भी बताया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा ग्यारहवां ब्रिक्स देशों का सम्मेलन है ये कहाँ पर आयोजित किया गया था। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें आपसे ईयर नहीं पूछा गया है, तो जाहिर सी बात है अगर ईयर नहीं पूछा जाएगा तो फिर आपको इसका उत्तर देना कठिन हो जाएगा। तो इसीलिए कौन सा यहाँ पर एडिशन था उसके बारे में भी आपको याद रखना है। तो ग्यारहवें की बात करते हैं तो ये आपके ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया में हुआ था। कब हुआ था? तो 2019 में इसका आयोजन किया गया था। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। पहला कहाँ पर हुआ था? तो पहला आपके हुआ था एक तीरेन वर्ग में। कहाँ पर? एक तीरेन वर्ग में, जो कि आपको मिलेगा रसिया में। और 2009 में इसका पहला सम्मेलन हुआ था जब ब्रिक्स की स्थापना की गई थी ऑफिशियली। उसके बाद में आपको याद रखना है कि बारहवां जो है वह पिछले साल सेंट पीटर्सबर्ग में होना था, जो कि रूस का शहर है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इसका आयोजन नहीं हो पाया था। अगर हम लोग बात करते हैं तेरहवें की, तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस साल जो हमारे ब्रिक्स देशों का सम्मेलन है वह आपके भारत में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर? भारत में इसका आयोजन किया जाएगा। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। और ब्रिक्स के बारे में आप सभी को तो पता ही होगा कि ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका इसमें शामिल हैं। और एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है कि जो ये साउथ अफ्रीका देश है वह किस वर्ष ब्रिक्स में शामिल हुआ था? तो याद रखेंगे 2010 में ये ब्रिक्स में शामिल हुआ था। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2021 में जो United Nation Conference on Climate Change है, इसके कॉप 26 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई सारी परीक्षाओं में ये पूछा भी जाएगा, पूछा भी जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा एनटीपीसी में ये डायरेक्टली इसी प्रकार से पूछा गया था। तो ये हमारा आयोजित होगा ग्लासगो में। कहाँ पर? स्कॉटलैंड का एक शहर है ग्लासगो, वहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। और आपको याद रखना है कि जो हमारा कॉप वन था, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज वन था, ये आपके जर्मनी के बर्लिन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे में। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है कि पहला वाला कहाँ पर हुआ था, तो याद रखेंगे ये आपके जर्मनी के बर्लिन में हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। उसके बाद में आपको सबसे महत्वपूर्ण याद रखना है कॉप ट्वेंटी वन के बारे में, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो कॉप ट्वेंटी वन की बात करें तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में हुआ था और इसी दौरान आपके पेरिस एग्रीमेंट को भी साइन किया गया था। तो ये आप ध्यान रखेंगे हुआ कब था ये, तो 2015 में इसका आयोजन किया गया था। और पेरिस समझौते की बात करें तो 4 नवंबर 2016 को ये लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? 4 नवंबर 2016 को इसे लागू किया गया था। अब पेरिस समझौते से एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये याद रखना है कि जब डोनाल्ड ट्रंप साहब आ गए थे अमेरिका में, तो उन्होंने इस समझौते से अपने को अलग कर लिया था। लेकिन जो बाइडन ने जब 20 जनवरी को 2021 में शपथ लिया राष्ट्रपति के रूप में, तो एक बार उन्होंने फिर से क्लाइमेट एग्रीमेंट को इसे शामिल हो गए, यानी कि जो ये पेरिस समझौता था उसमें अमेरिका एक बार फिर से शामिल हो चुका है। फिर हम बात करते हैं कॉप 22 की। ये हमारा 2016 में हुआ था मोरक्को के माराकेच में। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं कॉप 22 की, तो ये आपके कहाँ पर हुआ था? 2017 में जर्मनी के शहर बॉन में। कहाँ पर? बॉन में ये हुआ था। उसके बाद में 24 की बात करते हैं तो 2018 में ये हुआ था पोलैंड के काटोविस में। और कॉप 25 की बात करें तो आपको याद ही होगा 2019 में उसका आयोजन स्पेन की राजधानी मैड्रिड में किया गया था। कहाँ पर? स्पेन की राजधानी मैड्रिड में किया गया था। तो ये प्रश्न भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है, ऊपर वाला भी पूछा जा चुका है, तो इन दोनों के बारे में आपको याद रखना है। और आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, आपको नीचे ये बताना है कि जो हमारा ग्लासगो में होगा इसके अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं। तो कई बार मैं आपको करंट अफेयर में बता चुका हूं कि अध्यक्ष कौन बने थे, तो उनका नाम आपको नीचे बताना है। हालांकि जो लोग वीडियो में छोड़ चुके हैं उनकी बात अलग है, लेकिन जिन्होंने यहाँ तक देखा है कोशिश करिएगा कि आप उनका नाम जरूर बताएं। अगला प्रश्न है कि पहला विश्व हिंदी शिखर सम्मेलन 1975 में कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो पहले विश्व हिंदी शिखर सम्मेलन की बात करें तो ये आयोजित हुआ था नागपुर में। कहाँ पर? नागपुर में 10 से लेकर के 12 जनवरी 1975 को इसका आयोजन किया गया था। और इसीलिए प्रत्येक साल 10 जनवरी को हम लोग विश्व हिंदी दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो ये आपके एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है, इसके बारे में आपको याद रखना है कि कहाँ पर यह आयोजित हुआ था और कब इसका आयोजन किया गया था। इसके अलावा अगर हम लोग 11वें विश्व हिंदी सम्मेलन की बात करें तो ये आपके मॉरिशस में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? मॉरिशस में हुआ था 20 अगस्त 2018 को। 12वें की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके फिजी देश में प्रस्तावित है। तो 11वां वाला भी पूछा जा चुका है, पहला वाला भी पूछा जा चुका है। तो इन दोनों के बारे में विशेष तौर पर आपको याद रखना है और हो सकता है कि 12वें वाले से भी आपके एनटीपीसी में यहाँ पर प्रश्न पूछ लिया जाए, तो ये आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं 2017 में जो 11वीं विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस थी, उसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो अगर हम इसकी बात करते हैं तो अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स। कहाँ पर है? ब्यूनस आयर्स इसकी राजधानी है और वहाँ पर 2017 में इसका आयोजन किया गया था। तो ये आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि 21वीं कहाँ पर होगी, 21वीं नहीं 12वीं होगी, ये 12वीं कहाँ पर होगी? तो कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान में आपको मिलेगी। वहां पर जून 2021 में इसका आयोजन किया जाएगा। तो ये दोनों आपको यहाँ पर याद रखने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय संधि की बात करते हैं तो ये हमारा है क्योटो प्रोटोकॉल। क्या है? Kyoto protocol. और क्योटो आपको पता ही होगा कि ये हमारे जापान का एक शहर है जहां पर 11 दिसंबर उन्नीस को क्योटो प्रोटोकॉल को अपनाया गया था और इसे लागू कब किया गया? तो इसे लागू किया गया था 16 फरवरी 2005 को। तो डेट तो आपको याद भी रखना है, साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि क्योटो प्रोटोकॉल हुआ क्यों था। तो जो हमारे ग्रीन हाउस गैसेज होती हैं उनके उत्सर्जन को यहाँ पर कम करने के लिए यह एक अंतर्राष्ट्रीय संधि थी। अगला प्रश्न पूछा गया कि हमारी जो भारतीय संसद है उसके द्वारा पर्यावरण रक्षा अधिनियम यानी कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब पारित किया गया था? तो ये पारित हुआ था 1986 में। किस दिन? तो 9 जनवरी 1986 को इसे पारित किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा एजेंडा 2030 कब अपनाया गया था? तो एजेंडा 2030 की बात करते हैं तो इसे अडॉप्ट किया गया था 2015 में। कब? सितंबर 2015 में इसे अडॉप्ट किया गया था। और आपको ये याद रखना है कि ये जो हमारा एजेंडा 2030 है इसके अंतर्गत कुल मिलाकर के 17 गोल रखे गए हैं, जिन्हें हम लोग एसडीजी के नाम से जानते हैं, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के नाम से जानते हैं। और संयुक्त राष्ट्र ने यहाँ पर जो भी गोल निर्धारित किए हैं उनका लक्ष्य है कि 2030 तक इसे हम लोग वैश्विक स्तर पर अचीव करेंगे। तो आपको ये याद रखना है कि 2016 में लागू हुआ, 2030 तक के लिए है और इसमें कुल मिलाकर के 17 लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। इसके कई सारे उपलक्ष्य भी हैं, यानी कि सब गोल भी हैं, जिनकी संख्या एक सौ उनहत्तर। तो सब गोल आपको नहीं याद रखने हैं, आप ये याद रखिएगा कि इसमें कुल 17 गोल टारगेट निर्धारित किए गए हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2007 में शांति का जो नोबेल पुरस्कार है किसे मिला है? तो ये आपके पर्यावरण से संबंधित एक संस्था को मिला है जिसका नाम है intergovernmental panel on climate change. क्या नाम है? Intergovernmental panel on climate change. इसकी स्थापना हुई थी 1988 में और मुख्यालय आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि मुख्यालय कहाँ पर है। वैसे इसे हम लोग शांति पुरस्कार वाले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। अगला प्रश्न है कि ग्रीन्स गुड्स डेट्स ये आंदोलन किस मंत्रालय की पहल है? तो अगर हम लोग इस आंदोलन की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर जो वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है उसकी पहल है ग्रीन्स गुड डेट्स। और इसके बारे में आपको नीचे कमेंट में बताना है कि यह किस प्रकार की पहल थी। तो उस समय हमारे मंत्री जो थे डॉक्टर हर्षवर्धन साहब, उनके द्वारा 19 मई 2018 को इसे लॉन्च किया गया था। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2019 में जो हमारा आसियान सम्मेलन है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो आसियान सम्मेलन की बात करें तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में इसका आयोजन हुआ था। कहाँ पर? थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में इसका आयोजन हुआ था। आसियान का मुख्यालय कहाँ पर, यह भी आपसे पूछा जा चुका है। तो याद रखिएगा इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, वहां पर इसका मुख्यालय आपको मिलेगा। आसियान का पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है association of South East Asian nation, ये इसका पूरा नाम है। अब 2020 में कहाँ पर हुआ था? तो ये आपके हुआ था वियतनाम की राजधानी हनोई में, तो ये भी आपका वर्चुअली हुआ था। 2021 की कहाँ पर होगा? तो ये आपका होगा ब्रुनेई में। कहाँ पर? ब्रुनेई में इसका आयोजन किया जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया कि विश्व आर्थिक मंच 2019 का विषय क्या था? तो ये अभी कल पूछा गया प्रश्न है, तो याद रखेंगे जो हमारा विश्व आर्थिक मंच 2019 में हुआ था उसका विषय था यहाँ पर globalisation 4.0 shaping a global architecture in the age of fourth industrial revolution. क्या था? Globalising 4.0 shaping a global architecture in the age of fourth industrial revolution. तो ये हमारा हुआ था 2019 में। अच्छा, जो ये हमारा विश्व आर्थिक मंच होता है इसका सम्मेलन होता कहाँ पर है? तो ये होता है दावोस में। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। 2020 की अगर हम लोग बात करते हैं तो उस बार इसकी थीम थी stakeholders for a cohesive and sustainable world. क्या था? Stakeholders for a cohesive and sustainable world, ये 2020 का विषय था। 2021 की अगर हम बात करें तो इसका विषय है द ग्रेट रिसेट। कहाँ क्या है? The great reset. तो 26 से 29 जनवरी तक वर्चुअली तो इसका आयोजन हो चुका है, लेकिन जो इस बार का ये सम्मेलन है वह आपके सिंगापुर में प्रस्तावित है और संभवतः अगस्त महीने में इसका आयोजन किया जाएगा। डब्ल्यू ई एफ की बात करें तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसका पूरा नाम है। जनवरी 1971 में स्थापना हुई थी। इसके अलावा जिनेवा या क्लॉगनी यहाँ पर आपको मुख्यालय मिल जाएगा और क्लाउस शॉब इसके संस्थापक और वर्तमान में अध्यक्ष हैं। तो ये सारे नाम भी आपको याद रखने हैं क्योंकि इनसे भी एनटीपीसी में प्रश्न पूछे जा चुके हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो अब हम लोग यहाँ पर जो भी हमारे महत्वपूर्ण एक्ट हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्नों को जानेंगे। तो पहले बात करते हैं मनरेगा की। तो ये जो हमारा एक्ट है वह 2005 में पारित किया गया था। तो जब ये पारित हुआ था तब इसका नाम था नरेगा, बाद में इसका नाम कर दिया गया M N R E G A, यानी कि महात्मा गांधी का नाम इसमें जोड़ दिया गया था। अब इसके बारे में आप ये याद रखेंगे कि ये जो हमारा एक्ट है सबसे पहले आंध्र प्रदेश राज्य में लागू किया गया था और उसके बाद में 1 अप्रैल 2008 से पूरे देश में इसे लागू कर दिया गया। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। एनटीपीसी में कई बार ये प्रश्न ऑलरेडी पूछा जा चुका है। इसके अलावा एनटीपीसी में ये भी पूछा जा चुका है कि किस योजना के अंतर्गत 100 दिनों के रोजगार का लक्ष्य है। तो याद रखेंगे ये भी हमारे मनरेगा के अंतर्गत है, यानी कि मनरेगा के अंतर्गत जो भी हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग हैं उनको 100 दिनों के रोजगार की गारंटी दी जाती है एक वर्ष में। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारे यहाँ पर इंडियन पीनल कोड है, जिसे हम लोग भारतीय दंड संहिता के नाम से जानते हैं, तो किसके द्वारा 1860 में इसे लागू किया गया था? तो इसे लागू किया था थॉमस मैकाले ने। मैकाले समिति के बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। तो थॉमस मैकाले के द्वारा यहाँ पर भारतीय दंड संहिता को 1860 में लागू किया गया था। तो होता क्या है, 1834 में एक समिति बनाई जाती है मैकाले की अध्यक्षता में, और इस समिति के द्वारा हमारे यहाँ पर जो इंडियन पेनल कोड है उसका मसौदा तैयार किया जाता है, यानी कि इसका ड्राफ्ट तैयार किया जाता है। उसके बाद में ये उस समय जो संसद थी, यानी कि उस समय जो यहाँ पर नियम बनते थे, तो 6 अक्टूबर 1860 को इसे अधिनियमित कर दिया जाता है, यानी कि इनैक्ट कर दिया जाता है और फाइनली इसे लागू किया जाता है 1 जनवरी अठारह को। कब? 1 जनवरी अठारह को इसे लागू किया जाता है। अब एक हमारा आईपीसी होता है, एक हमारा होता है सीआरपीसी। तो आपको याद रखना है कि हमारे यहाँ पर जो सीआरपीसी से संबंधित नियम है ये 1973 में आए थे, यानी कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर ये आपके आए थे कब? 1973 में। लागू कब से हुआ था? तो 1 अप्रैल 1974 को ये लागू हुआ था। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है, ये पूछा जा चुका है तो संभवतः इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि वायु प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो ये लागू हुआ था 1981 में। कब? 1981 में इसे लागू किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो राष्ट्रीय हरित अधिकरण है, जिसे हम लोग नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम के द्वारा ही की गई थी। तो पूछा गया प्रश्न है कि ये जो हमारा एनजीटी एक्ट है वह किस वर्ष पारित किया गया था? तो ध्यान रखेंगे ये 2010 में पारित किया गया था और इसके अध्यक्ष कौन है? तो आदर्श कुमार गोयल इसके अध्यक्ष हैं। ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है कि आदर्श कुमार गोयल किसके अध्यक्ष हैं? तो ध्यान रखिएगा एनजीटी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं आदर्श कुमार गोयल। तो वायु प्रदूषण अधिनियम 1981 में आया था, राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 में हमारे यहाँ पर पारित हुआ था। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो लोकपाल विधेयक है, यानी कि जो हमारा लोकपाल बिल है, पहली बार वह कब प्रस्तुत किया गया था? तो पहली बार ये प्रस्तुत हुआ था 1968 में। कब? 1968 में ये प्रस्तुत हुआ था। लेकिन मामला क्या हो गया कि उन्नीस सौ उनहत्तर में हमारी लोकसभा ने तो इसे पास कर दिया, लेकिन जो हमारी राज्यसभा है उसमें ये पास नहीं हो पाया। उसके बाद में जाती है सरकार बदल और फिर जो ये हमारा विधेयक है वह लैप्स हो जाता है, यानी कि वह समाप्त हो जाता है। अच्छा, इसको प्रस्तुत किसने किया था? तो शांति भूषण, इनके बारे में आप सभी ने सुना होगा, ये हमारे एक बहुत ही प्रसिद्ध वकील हैं, तो इनके द्वारा इसे प्रस्तावित किया गया था। और अब हम बात करते हैं वर्तमान में जो हमारा लोकपाल है, तो ध्यान रखेंगे हमारा जो लोकपाल एक्ट है इसे हम लोग लोकपाल व लोकायुक्त एक्ट 2013 के नाम से जानते हैं और 2013 में लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा इसे पास किया गया और ये 16 जनवरी 2014 को लागू हुआ था। कब? 16 जनवरी 2014 को लागू किया गया था। तो हमारे केंद्र सरकार में होते हैं लोकपाल और राज्यों में आपके होते हैं लोकायुक्त। इनका काम क्या होता है? तो इनका काम ये होता है कि अगर किसी भी प्रकार के अधिकारी के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगते हैं तो उनकी जांच यहाँ पर इनके द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? लोकपाल और लोकायुक्त के द्वारा। तो 16 जनवरी 2014 को इसे लागू किया गया था। अच्छा, पहले हमारे लोकपाल कौन है? तो पिनाकी चंद्र घोष, यानी कि पीसी घोष पहले लोकपाल हैं और ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि भारतीय संसद के द्वारा जो हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है इसको कब पारित किया गया था? तो इस अधिनियम की अगर हम बात करें तो 9 जनवरी 1986 को यह पारित हुआ था। कब? 9 जनवरी 1986 को पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को यहाँ पर पारित किया गया था। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो सूचना का अधिकार अधिनियम है, जिसे हम लोग राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के नाम से जानते हैं, किस नाम से? राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के नाम से जानते हैं, इसे कब लागू किया गया था? तो इसे लागू किया गया था 12 अक्टूबर 2005 को। कब? 12 अक्टूबर 2005 को इसे लागू किया गया था। संसद ने इसे पास कब किया था? तो हमारी संसद के द्वारा 15 जून 2005 को इसे पास किया गया था। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में बच्चों को मुफ्त व अनिवार्य शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम है इसको कब पारित किया गया था? तो अगर हम लोग इस अधिनियम की बात करते हैं तो ये पारित हुआ था 2009 में। कब? 26 अगस्त के दिन 2009 में इसे पारित किया था हमारी संसद ने। और इसके बारे में आप सभी को पता ही होगा कि छियासीवां संविधान संशोधन होता है 2002 में, और इस संशोधन में ये प्रावधान किया जाता है कि हमारे यहाँ पर जो राज्य होते हैं, चाहे हम केंद्र सरकार की बात करें या फिर राज्य सरकारों की बात करें, तो उनको यहाँ पर ये राइट दिया जाता है कि हमारे देश में जो भी 6 से 14 साल के बच्चे होंगे उनको मुफ्त शिक्षा आपके द्वारा प्रदान की जाएगी। ऐसा प्रावधान किया गया था और इसे हमारे फंडामेंटल राइट में भी जोड़ दिया गया था अनुच्छेद 21 में। किसमें? अनुच्छेद 21 में इसे जोड़ा गया था। तो ये भी आपके एनटीपीसी में पूछा जा चुका है कि छियासीवां संविधान संशोधन किससे जुड़ा हुआ है, तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे। अच्छा, कल या आज शाम तक एक वीडियो हमारी आएगी, उसमें हम लोग संशोधन के बारे में जानेंगे। वैसे हम लोग सौवें, एक सौ एकवें, एक सौ दोवें, तीनवें और चारवें संशोधन के बारे में पढ़ चुके हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि संशोधन से बहुत सारे प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो उन सभी प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। अब हम लोग बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो राज्य पुनर्गठन अधिनियम है, यानी कि जिसे हम लोग स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के नाम से जानते हैं, इसे कब पारित किया गया था? तो ये पारित हुआ था 31 अगस्त 1956 को। कब? इक्की-, 31 अगस्त 1956 को इसे पारित किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है इसको कब लागू किया गया था? तो इसे लागू किया गया था 26 जुलाई 1856 को। कब? 26 जुलाई 1856 को इसे लागू किया गया था। और उस समय हमारे देश के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग उस समय गवर्नर जनरल थे। ये हमारे पहले वायसराय भी हैं, तो इसलिए इनका नाम याद रखना है कि भारत में जो विधवा पुनर्विवाह एक्ट है वह उन्नीस अठारह सौ छप्पन में लागू हुआ था और उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो दहेज निषेध अधिनियम है इसको कब लागू किया गया था? तो दहेज निषेध अधिनियम की बात करें तो ये लागू हुआ था 26 जुलाई 1856 को।
थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो ये हमारा लागू कब हुआ था? तो ये लागू हुआ था 20 मई 1971 को। कब? 20 मई 1971 को इसे लागू किया गया था। एक मिनट एक मिनट देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में जो दहेज निषेध अधिनियम है इसको कब लागू किया गया था? तो याद रखेंगे ये जो हमारा अधिनियम था ये आपका 20 मई 1961 को लागू हुआ था। कब? 20 मई 1961 को हमारे देश में दहेज निषेध निषेध अधिनियम को लागू किया गया था। अब आइए हम लोग अपने यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि इनसे भी एनटीपीसी में प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं हैं। तो पहले बात करेंगे उन अधिनियमों की जो कि हमारे पर्यावरण से जुड़े हुए हैं। किससे? इन्वायरमेंट से जुड़े हुए अधिनियम हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले याद रखना है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के बारे में, क्योंकि इससे एनटीपीसी में आपके प्रश्न पूछा जा चुका है कि इसमें हमारे कुल कितने शेड्यूल हैं। तो याद रखेंगे जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 वाला, इसमें आपको कुल 6 शेड्यूल देखने को मिलेंगे, यानी कि 6 अनुसूचियां यहाँ पर दी गई हैं और उन अनुसूचियों के आधार पर हमारे यहाँ पर जो वन्य जीव हैं उनको संरक्षण भारत की संसद के द्वारा प्रदान किया गया है। फिर बात करते हैं जल प्रदूषण नियंत्रण व रोकथाम अधिनियम, तो ये हमारा आया था 1974 में। कब आया था? 1974 में आया था जल प्रदूषण नियंत्रण व रोकथाम अधिनियम। उसके बाद में है वन संरक्षण अधिनियम, तो याद रखेंगे वन संरक्षण जो अधिनियम है ये आपके 1980 में आया था, यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 में हमारे यहाँ पर आया था। फिर बात करते हैं वायु प्रदूषण नियंत्रण व रोकथाम अधिनियम, तो ये तो पूछा भी जा चुका है, तो ध्यान रखेंगे ये आया था 1981 में। कब? 1981 में ये आया था। उसके बाद में बात करते हैं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की, तो ये कब आया था? तो ये हमारा आया था 1986 में, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। तो कुल मिलाकर के पर्यावरण से जुड़े हुए हमारे यहाँ पर 5 अधिनियम हैं। कौन कौन से? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, जल प्रदूषण नियंत्रण व रोकथाम अधिनियम 1974, वन संरक्षण अधिनियम 1980, वायु प्रदूषण नियंत्रण व रोकथाम अधिनियम 1981 और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। तो इसके 1981 और फिर यह है 1986। तो इन पांचों के बारे में आपको विशेष तौर पर याद रखना है। अब एक एक्ट हमारे यहाँ पर और है, इससे भी आपके एनटीपीसी में शायद प्रश्न पूछा जा चुका है, मुझे कंफर्म याद नहीं है लेकिन संभवतः पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा। इसे हम लोग Sharda Act के नाम से जानते हैं। 1929 में ये लागू हुआ था। मेन एक्ट क्या है? तो मेन एक्ट का नाम है बाल विवाह निषेध अधिनियम। क्या है? बाल विवाह निषेध अधिनियम इसका नाम है। और ये जब एक्ट आया था तो उसके द्वारा हमारे देश में जो भी बच्चियां हैं, यानी कि जो भी लड़कियां हैं, उनके जो विवाह की उम्र थी उसको 14 वर्ष निर्धारित किया गया था और जो भी बालक थे यानी कि जो बच्चे थे उनके उम्र को यहाँ पर निर्धारित किया गया था 18 वर्ष। तो ये आपको ध्यान रखना है। हालांकि संविधान में हमारे एक संशोधन होता है और उस संशोधन के द्वारा लड़कियों की जो न्यूनतम शादी की आयु है वह कर दी जाती है 18 वर्ष और लड़कों की जो आयु है उसे कर दिया जाता है 21 वर्ष। ये 18 है यार, प्रिंटिंग बहुत मिस्टेक हो जाती है। तो ये है 18 वर्ष। तो नीचे आप कमेंट में बताइएगा कि जो हमारे यहाँ पर क्या नाम है, लड़कियों की शादी की उम्र 18 वर्ष हुई थी और लड़कों की शादी की उम्र 21 वर्ष हुई थी, उसे किसके द्वारा किया गया था, यानी कि किसके माध्यम से हमारे यहाँ पर प्रावधान किया गया था कि लड़कियों की जो शादी की आयु है वह होगी 18 वर्ष और लड़कों की होगी 21 वर्ष। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।